Welcome back to the channel. आज की वीडियो हमारी References tab के रिगार्डिंग होने वाली है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको table of content, footnotes, research, citation, bibliography, captions, index and table of authority के बारे में बताने वाला हूँ। तो बात करते हैं पहला ऑप्शन की। तो पहला ऑप्शन होने वाला हमारा table of content. Table of content क्या होता है कि जो बुक्स हमारी आर्टिकल्स होते हैं या मैगजीन्स होती हैं, उनमें जो पहला पेज हमारा आ जाता है वो इंडेक्स का होता है। उस इंडेक्स के पेजेस को बनाने के लिए हमें सबसे पहले अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर उस इंडेक्स का डेटा टाइप करना पड़ता है। डेटा लेने से पहले आपको लगाना पड़ेगा इक्वल रैंड कमांड और bracket start and close then enter. इससे एक फॉर्मेट आ जाएगा हमारे पास टेक्स्ट का। इस टेक्स्ट के अंदर मैं यहाँ पर इसके टाइटल देता हूँ। और एक चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी कि हमारा जो पहला पेज इंडेक्स आएगा वो फर्स्ट पेज में आएगा। तो हमें यहाँ पे फर्स्ट पेज ओपन करने के लिए जाना होगा लेआउट में। लेआउट से जाएंगे हम ब्रेक ऑप्शन में और यहाँ से लेंगे हम नेक्स्ट पेज। नेक्स्ट पेज लेने के बाद हमें यहाँ से जाना है वापस रेफरेंस के अंदर और पहला पेज हमने जो छोड़ा है वो हमने छोड़ा है इंडेक्स के लिए। इंडेक्स का पेज छोड़ने के बाद अब हमें यहाँ पर जो पहले पेज के बाद जो सेकंड पेज हमने डेटा टाइप किया है उसमें देंगे हम चैप्टर का नेम। तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ चैप्टर वन, चैप्टर वन टाइटल दूंगा। इसी तरीके से मैं टाइटल और लगा दूंगा। चैप्टर वन के अलावा यहाँ पर दूंगा मैं इसके अंदर टाइटल, नया पेज लूँगा, चैप्टर टू आएगा यहाँ पर और इसके बाद रैंड कमांड लगा दूंगा, यानी जिसका डेटा होगा वो इसके अंदर आ जाएगा। फिर से नया पेज लेना हमें यहाँ पर चैप्टर थ्री करके और उसकी हम पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद फिर से कमांड लगाएंगे equal rand bracket start and close, again नया page chapter four equal rand command लगेगी, bracket start and close, again chapter five. इस तरह से हम बढ़ा सकते हैं। मैं फ़िलहाल आपको चार चैप्टर बताता हूँ। अब जो मैंने चैप्टर इसके अंदर दिए हैं उन चैप्टर का यूज़ करने के लिए हमें क्या करना होगा कि हमें लेवल लगाने होंगे। लेवल क्यों लगेगा? क्योंकि अगर आप इंडेक्स को देना चाहते हो उसके अंदर अपनी लिस्ट के हिसाब से, तो आपको यहाँ पर लेवल देने पड़ेंगे। और लेवल लेने के लिए आपको यहाँ पर चैप्टर वाले जो नेम है उन सबको लेवल उनमें रखना पड़ेगा। तो चलिए हम पहले वही करते हैं। सेलेक्ट करना है चैप्टर को और लेवल लगा देना आपको लेवल वन। इसी तरीके से हमें लगाना पड़ेगा चैप्टर नंबर टू का। तो बाकियों के हम लगा लेते हैं। चलो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीपल सिलेक्शन करने के लिए मैं पेजेस को मल्टीपल ओपन कर लेता हूँ। इस तरह से सेलेक्ट कर लूँगा और कंट्रोल बटन दबा के रखूँगा, दोनों को सेलेक्ट करते जाऊँगा। इससे क्या होगा, वन टाइम में मैं बहुत सारे चैप्टर्स ले सकता हूँ।
अब इतना सब लेने के बाद क्योंकि ये मल्टी सेलेक्ट हो चुका है तो वन टाइम में एक साथ ही लेवल लग जाएगा, तो यहाँ पर लेवल वन दे सकते हैं हम। इतना करने के बाद हमें देना पड़ेगा यहाँ पे इसके सबटाइटल्स। सबटाइटल्स क्या होते हैं, जैसे सब हेडिंग्स होती हैं, हेडिंग्स के अंदर जो हेडिंग होती है उन्हें सब हेडिंग कहा जाता है। तो चैप्टर वन के अंदर जो मैं रखूँगा इसकी हेडिंग रखूँगा पहले इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर। इसके अलावा इसमें जो लेवल दूंगा इस पर लेवल लगाया जाएगा लेवल नंबर टू, क्योंकि ये सब हेडिंग होगी। इसी तरह से हमारा अगला पेज होगा, उस पेज में हेडिंग दूंगा मैं introduction to operating system, introduction to operating system, इसको सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पर लेवल लगाऊंगा टू। इसी तरीके से मैं आगे के दोनों काम कर लेता हूँ बाकी के पेजेस पे। यहाँ पर देता हूँ history of computer, history of computer यहाँ पर हमें टाइप करना पड़ेगा। इसको सेलेक्ट करेंगे, इस पर भी लेवल नंबर टू लगेगा। और इसके बाद लास्ट पेज आएगा हमारा चैप्टर नंबर फोर के अंदर computer hardware and software, hardware and software, इसको भी लेवल टू देना है। इतना करने के बाद आपको चलना है टेबल ऑफ कंटेंट में, उससे पहले जाना है पेज नंबर वन के स्टार्टिंग में। तो पेज नंबर वन की स्टार्टिंग में आपको लाना है और कर्सर को क्लिक करना है। वन टाइम क्लिक करने के बाद आपको जाना है टेबल ऑफ कंटेंट के अंदर, यहाँ से आपको लेना होगा इंडेक्स। ऑटोमेटिक टेबल नंबर वन आता है, टू आता है, आप जो भी फॉर्मेट चाहो वो ले सकते हो। जैसे मैंने रखा था अंदर टेबल नंबर टू, तो उसका कंटेंट देखो बनकर आ गया। अभी जो अगला ऑप्शन आपके सामने आता है अपडेट टेबल, वो करता क्या है। जैसे मैंने फिलहाल इसमें चार चैप्टर का इंडेक्स बना दिया, आप अगर चाहो इसके अलावा इसमें और बढ़ाना तो ऐड करने के बाद वो अपडेट किया जाएगा। तो पेज नंबर चार पर आ गए, पेज नंबर पाँच, चैप्टर नंबर फोर। इसके बाद मैंने फिर से क्या किया, यहाँ पर लेवल बनाने के लिए चैप्टर खोला, चैप्टर का नंबर रखा चैप्टर नंबर फाइव, इसके अंदर रैंड कमांड लगाई, bracket start and close then enter. इसमें जो है मैंने लेवल लगा दिया लेवल वन। चैप्टर्स के जो लेवल है वो वन में रखने हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर सब टाइटल देना पड़ेगा। तो मैंने रखा input output device, input output device.
इसको दिया जाएगा लेवल नंबर टू या थ्री भी कर सकते हैं आप अगर आप चाहें तो। चलेंगे हम पहले पेज में, कंटेंट पे आ जाएंगे। अपडेट टेबल ऐसे नहीं की जाएगी, आपको पहले टेबल पर क्लिक करना पड़ेगा, फिर अपडेट टेबल पे जाना है, उसके बाद अगेन अपडेट एंटायर टेबल लेना है और ओके कर देना है। इस तरह से वो चैप्टर ऐड हो जाएंगे। तो ये था हमारा टेबल ऑफ कंटेंट। इसके बाद आता है हमारा footnote end note. End note footnote क्या करता है कि आप जो इसमें डेटा टाइप कर रहे हो उसके रिगार्डिंग अगर आपको कोई डिस्क्रिप्शन में लिखना होगा तो उस वर्ड को सेलेक्ट करो और लास्ट में क्लिक करो। उसके बाद आप फुटनोट पे क्लिक करो, इंसर्ट फुटनोट। तो ये क्या करेगा, उसी डॉक्यूमेंट के करंट पेज के लास्ट में जाकर आपको एक फुटनोट देगा। तो मैंने यहाँ पे रखा था इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर वाले फुटनोट पे, तो इसके अंदर जाएंगे हम और यहाँ से लेंगे फुटनोट वाला एरिया। अब मैं कंप्यूटर के रिगार्डिंग लिखना चाहता हूँ तो कंप्यूटर के रिगार्डिंग में लिखूंगा computer is an electronic device, computer is an electronic device, it is used for graphical images, downloading pictures. ये इस तरह से मैं इसमें डेटा टाइप कर सकता हूँ। फिलहाल मैंने इसमें ये रखा। अब जो मैंने फुटनोट दिया है वो सिर्फ कंप्यूटर वर्ड पे दिया है, तो केवल ये कंप्यूटर वर्ड पे शो करेगा और नंबर आएंगे न्यूमेरिक में। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैं कर्सर लेकर आऊँगा कंप्यूटर के आगे तो उसका फुटनोट यहाँ पे शो करेगा। अब एक वर्ड है मेरा डॉक्यूमेंट, तो मैंने डॉक्यूमेंट क्लास में रखा। डॉक्यूमेंट पर क्लिक करने के बाद आप फिर से लगाओगे इंसर्ट फुटनोट, तो वो उसी पेज के फुटनोट पे जाएगा। तो आप यहाँ पर जो भी डेटा टाइप करोगे वो डेटा आपका फुटनोट में शो करेगा। ये होता है आपका फुटनोट एरिया। इसके साथ साथ आपका ऑप्शन आता है अगला एंड नोट। अगर मैं चाहूँ इसी पेज में प्रोड्यूस वाले वर्ड के लास्ट में रखने के बाद एंड नोट लगाना, तो एंड नोट पे क्लिक करूँगा तो ये सबसे लास्ट वाले पेज के डॉक्यूमेंट के एंड में जाकर आपको एंड नोट का ऑप्शन देगा। उस एंड नोट का ऑप्शन देने के बाद आपको ये कमांड देगा लिखने के लिए। तो यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ operating system examples window seven, window eight या विंडो टेन, इस तरह करके हम यहाँ पर डेटा टाइप कर लेंगे। जितना मैं यहाँ पर टाइप करूँगा उतना मेरा एंड नोट लग जाएगा। अब सर्च करने की बात करें, मैं यहाँ से जाऊँगा नेक्स्ट फुट नोट पे, तो मेरा जो कर्सर होगा फुट नोट पे आ जाएगा। प्रीवियस पे क्लिक करूँगा तो प्रीवियस पे जाएगा। प्रीवियस फुट नोट मेरा ये वाला है जिस पे कर्सर अभी है, इससे प्रीवियस ये वाला होगा जिस पे कंप्यूटर वर्ड होगा हमारा। तो मैं चलता हूँ इसी बटन के अंदर प्रीवियस फुट नोट, तो कर्सर यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरह से एंड नोट होगा तो नेक्स्ट एंड नोट पे जाऊँगा तो एंड नोट पे चला जाएगा कर्सर मेरा। तो यहाँ पे इस तरह से काम करता है। अगला ऑप्शन आपका आ जाता है सर्च बार। सर्च बार के अंदर क्या होगा, जैसे आप गूगल सर्च करते हो किसी वर्ड के रिगार्डिंग, आपने कोई वर्ड सर्च करना है या उसकी बिब्लियोग्राफी या उसकी विकीपीडिया सर्च करनी होती है, तो आप सर्च में कमांड में क्लिक करेंगे और यहाँ से इस वर्ड के ऊपर रिगार्डिंग सर्च करोगे। जैसे मैंने रखा चार्ल्स बेबेज के ऊपर, तो जैसे हम गूगल से निकालते हैं चार्ल्स बेबेज का, उसका डेटा यहाँ पर आ जाएगा। पर इसके लिए आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है। अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं होगा तो ये ऑप्शन काम नहीं करेगा। यूज़ ना हो कि ऑप्शन वर्क क्यों नहीं कर रहा है। इतना लिखने के बाद आपको एंटर करना होगा और एंटर प्रेस करने के बाद उसकी कमांड निकल कर आ जाएगी। फिर से करता हूँ मैं एक बार, देखो रिसर्च पे जाऊँगा, सर्च में क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जो भी वर्ड मैं लिखूँगा वो यहाँ पर शो होकर आ जाएगा। इस तरह से मेरी इसकी हिस्ट्री आएगी पूरी सामने। तो इसके बाद अगला ऑप्शन आपका आता है सिटेशन। सिटेशन क्या होता है, जैसे हमने ये ऑथर बनाया है, बुक बनाई है, इस बुक के रिगार्डिंग इसका कोई ना कोई ऑथर, कोई ना कोई राइटर होता है। तो राइटर को या तो आप स्टार्टिंग में या एंड में दे सकते हो। मैं फिलहाल इसको इंडेक्स से नीचे देता हूँ। मैं चाहता हूँ यहाँ पर इसका इंडेक्स ऑथर का नाम दिया जाए, तो आपको डिटेल बनानी पड़ेगी और डिटेल बनाने के लिए आपको इस तरह का डिटेल आपको देना पड़ेगा, जिसमें आप क्या करेंगे कि ऑथर का नाम आएगा, टाइटल होगा बुक का, उसका ईयर, पब्लिकेशन, सिटी और पब्लिकेशन का नाम, पब्लिशर का नाम। तो उतना सब देने के बाद आपको ओके करना है और क्लोज कर देना है। इतना करने के बाद आपको जाना होगा मैनेज सोर्स में, आप चाहो तो एडिट कर सकते हो। और बिब्लियोग्राफी लेने के बाद आप यहाँ से स्टाइल ले सकते हो। मैंने रखा है वाला स्टाइल मुझे चाहिए, तो यहाँ पर स्टाइल आ गया। क्यों नहीं आया? क्योंकि मैंने यहाँ पर कोई भी प्लेस सेलेक्ट नहीं किया। तो अगर मैं चाहूँ तो सोर्स ले सकता हूँ यहाँ से। तो मुझे यहाँ पर एक ऑथर बनाना पड़ेगा। पहले मैंने किया ऐड न्यू सोर्स, यहाँ पर मैं देता हूँ ऑथर का नाम, मैंने रखा मोहम्मद आकिब। उसके बाद टाइटल रखा मैंने, टाइटल रहेगा बुक का फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर। उसके बाद यहाँ पर दिया जाएगा ईयर में सेशन 2023-24 सेशन रहेगा। सिटी रहेगी हमारी दिल्ली से पब्लिकेशन किया जाएगा तो दिल्ली रखेंगे। और पब्लिशर का नाम मैंने रखा वी के पब्लिशर या वी के पब्लिकेशन नाम दे सकता हूँ, ये भी दिल्ली से रिलेटेड है, तो उसका मैंने पूरा डिटेल यहाँ पर डाल दिया, ओके कर दिया। उतना करने के बाद आपको लेना होगा बिब्लियोग्राफी, और कोई भी बिब्लियोग्राफी देने के बाद आपको ओके कर देना है, तो उसकी डिटेल यहाँ पर पूरी आ जाएगी रेफरेंसेस के तौर पे। आप चाहो तो उसका स्टाइल चेंज कर सकते हो, स्टाइल में जाकर आप इसकी फॉन्ट चेंज कर सकते हो। तो ये इसमें काम रहेगा। इतना आपको समझ में आ गया होगा आई होप। बढ़ते हैं अगले ऑप्शन की तरफ। जैसे मैंने आपके सामने इंडेक्स बनाया है, अब इंडेक्स जो बना है वो टेक्स्ट के रिगार्डिंग हो, चैप्टर के नेम के हिसाब से होगा। आप चाहो तो इसके हिसाब से आप पिक्चर का भी इंडेक्स बना सकते हो। उसके लिए आपको एक नया डॉक्यूमेंट लेना पड़ेगा। नया डॉक्यूमेंट लेने के बाद आपको यहाँ पर पिक्चर एंटर करनी हो, उससे पहले पेज एंटर करना है। तो पेज एंटर करने के लिए मैंने आपको बताया था, पहला पेज दिया जाएगा लेआउट में जाकर, ब्रेक में जाकर, लेआउट से नेक्स्ट पेज। यहाँ लेने के बाद आप जाओगे इंसर्ट में, यहाँ से लोगे आप कोई पिक्चर कमांड, दिस डिवाइस में जाकर।
This device में जो आपकी लैपटॉप या कंप्यूटर की मेमोरी के अंदर कोई पिक्चर सेव है वो फोल्डर ओपन होगा। उस पिक्चर में से आप जो भी पिक्चर लोगे, क्लिक करोगे, इंसर्ट करा लोगे तो वो पिक्चर यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगी। उसके बाद आपको फिर नया पेज लेना है एक और, अगेन एक और पिक्चर लेनी है। वैसे तो आप जितनी पिक्चर चाहो उतने डॉक्यूमेंट्स के अंदर ले सकते हो, बट मैं आपको दो या तीन पिक्चर पर बता दूंगा। साइज़ में आप चाहो तो छोटा या बड़ा कर सकते हो पिक्चर का, और इस पर टैग देना पड़ेगा आपने, जिसको लेबल बोलते हैं। तो लेबल लेने के लिए चलते हैं रेफरेंस के अंदर, इंसर्ट कैप्शन में चलेंगे। यहाँ से लेबल के अंदर ऑप्शन आता है फिगर। आप चाहो तो फोटो, पिक्चर, टेबल या कोई भी नाम ऐड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे रखा पिक्चर, ओके किया तो ये पिक्चर वन आ गई। पिक्चर वन मैंने इसको नाम दिया और पिक्चर टू में सेकंड वाले पिक्चर की जगह पे वन को देता हूँ। मैंने इस पर क्लिक किया, इंसर्ट कैप्शन में गया और पिक्चर लेबल लगा दिया। इस तरह से पिक्चर वन और पिक्चर टू का लेबल यहाँ पर आ जाएगा। इतना करने के बाद आपको चलना है होम पेज में। होम पेज में आ जाने के बाद आपको फर्स्ट वाले कैरेक्टर पे क्लिक करना है, फर्स्ट वाले कॉलम में क्लिक करना है। इतना क्लिक करने के बाद आपको जाना है इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर के अंदर। जहाँ से आपको लेना है फॉर्मेट। फॉर्मेट में मैंने रखा डिस्टिंक्टिव या क्लासिक। इतना लेने के बाद आपको ओके करना होगा और आपका फॉर्मेट यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा। अभी क्योंकि मैंने दो पिक्चर रखी है तो दो आ रही हैं, मैं चाहूँगा और पिक्चर्स ऐड करना तो क्लिक करूँगा और ऐड करने के लिए मैं यहाँ पर एक और नया पेज लूँगा। नया पेज लेने के लिए कंट्रोल एंटर दबाना पड़ता है। आप एक और पिक्चर इंसर्ट कराएंगे, इंसर्ट में जाकर picture column and this device लेने के बाद मैंने यहाँ पर ये पिक्चर दी। इस पिक्चर का साइज़ छोटा किया जा सकता है, आप जैसे चाहेंगे। तो पहले साइज़ छोटा कर लेते हैं, उसके बाद इसको लेबल देते हैं। लेबल देने के लिए रेफरेंस में चलना पड़ेगा, इंसर्ट कैप्शन में जाएंगे और लेबल दिया जाएगा पिक्चर थ्री का। अब क्योंकि ये पिक्चर मैंने बाद में ऐड की है, और जो हमारा इंडेक्स होगा वो पहले बन गया, तो आप इंडेक्स पे क्लिक करेंगे, अपडेट टेबल पे जाएंगे और यहाँ से एंटायर टेबल पे क्लिक करके अपडेट कर देंगे, जैसे हमने टेबल ऑफ कंटेंट में किया था। इसका बेनिफिट ये भी है कि आप जिस पिक्चर पे जब भी चाहो कहीं भी मूव कर सकते हो, जंप कर सकते हो। कंट्रोल दबा के क्लिक करना पड़ेगा तब वो जंप हो जाएगा। अगला ऑप्शन आपका आता है मार्क एंट्री और मार्क सिटेशन। ये क्या होता है ये भी हम समझेंगे। कंट्रोल एन दबा के नया डॉक्यूमेंट लेना है, रेफरेंस में आ जाते हैं। तो मार्क एंट्री क्या करेगा, किसी भी नाम के वर्ड्स को मार्क करेगा। तो मैं यहाँ पे करता हूँ, अपने कोई नाम देता हूँ, टाइप करता हूँ, कुछ भी नाम आपको यहाँ पर टाइप कर लेनी है। जिस नाम से आप नेम टाइप करोगे उसका फॉर्मेट बना हुआ आएगा। कुछ नेम यहाँ पे टाइप करने पड़ेंगे पहले। आप चाहो तो सिमिलर कैटेगरी के रख सकते हो।
मैं चाहूँ तो अलग-अलग भी कर सकता हूँ, तो मैंने फ़िलहाल ये दिए। अब इन सभी नाम को मैं कैटेगरी करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद मार्क एंट्री, और यहाँ से आपको लेना पड़ेगा इसे मार्क ऑप्शन। अगेन टोनी को सेलेक्ट करोगे, उसके बाद आपको मार्क करना है, नेक्स्ट वर्ड सेलेक्ट करना है, उसके बाद मार्क करना है। तो एक एक करके मार्क करना है। आप मार्क ऑल ऑप्शन ना चलाएं, वो कभी-कभी काम करता है, मोस्टली वो काम नहीं करता। तो आपको लेना पड़ेगा यहाँ पर सिंगल ऑप्शन मार्क वाला। मार्क लेने के बाद आपको क्लोज कर देना है और आपने फिर से वही करना है, नया पेज ओपन करना है एक और। और नया पेज ओपन करने के बाद आपको पहले पेज के स्टार्टिंग में रखना है कर्सर और करना है इंसर्ट इन टेक्स्ट। आप जो भी स्टाइल चाहें वो स्टाइल यहाँ से ले सकते हैं। मैंने रखा फैंसी और ओके कर दिया, तो उन नाम की सारी कैटेगरी यहाँ पे बन जाएंगी। अब जैसे मान लो आमिर नाम, ए नाम के तीन अक्षर हैं, तीन वर्ड हैं, टी नाम का एक ही वर्ड है, तो यहाँ पर आप जो भी कोई नाम देना चाहेंगे और भी कोई दूसरा ऐड करेंगे तो वो यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। जैसे मैंने रखा यहाँ पर यशराज, इस वर्ड को सिलेक्ट करना है और दोबारा से मार्क कर देना है। अब दोबारा वहाँ पर इंडेक्स में लाने के लिए क्या करना होगा कि कॉलम पे क्लिक करो, उसके बाद अपडेट इंडेक्स कर दो, तो यहाँ पर वो इंडेक्स अपडेट हो जाएगा। अब लास्ट आ जाता है हमारा मार्क सिटेशन। ये क्या काम करता है, आप जैसे अभी हमने नामों को मार्क किया था वैसे हम कैटेगराइज कर सकते हैं अपने टोटल डेटा को। तो यहाँ पर फिर से वही वर्क मुझे करना पड़ेगा, कुछ नेम मुझे चाहिए रहेंगे तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ ताकि मुझे दोबारा टाइप ना करने पड़े। कॉपी करके हम चलेंगे अपने दूसरे डॉक्यूमेंट के अंदर, यहाँ पेस्ट कर लेते हैं और यहाँ पर भी पेज खोल लेते हैं एक नया। उसके बाद इन सभी नाम को सेलेक्ट करना है और रेफरेंस में जाने के बाद आपको इन मार्क सिटेशन पे जाना है और कैटेगरी बना लेनी है। मैंने रखा है इन कैटेगरी का नाम चेंज करना है तो इस पर क्लिक करूँगा और दूसरा इसमें जाऊँगा मैं कैटेगरी पे, यहाँ से नाम दूंगा। इसको रखा मैंने ट्रिपल सी के लिए, मान के चलो, या हम ऑफिस के हिसाब से रखें तो क्या होगा कि एक बंदा मार्केटिंग में काम करता है तो मैंने रखा मार्केटिंग कैटेगरी में चलेंगे, इसे रिप्लेस करना पड़ेगा एम के टी से। एम के टी मीन्स मार्केटिंग होगा। और एक रखता हूँ मैं फाइनेंस से, एक फाइनेंस का बंदा हो गया, बाकी एक सेल्स का रखता हूँ, इसको रिप्लेस कर दिया। अब ये मुझे नाम देना है मार्केटिंग में, तो मैंने मार्क कर दिया। इस वर्ड को रखा मैंने टोनी वाले को, इसको दी मैंने कैटेगरी फाइनेंस वाली, इसे मार्क कर दिया। टोनी के अलावा फिर अगला नेम आता है यश, इसको भी मैंने फाइनेंस के मार्क कर दिया। आशीष को भी मैं फाइनेंस पे कर देता हूँ। अगला वर्ड होगा आकाश, इसे मार्केटिंग में देता हूँ। नेक्स्ट वर्ड सेलेक्ट करूँगा पीयूष का, इसको सेल्स में कर देते हैं। सेल्स में एक ही बंदा रखूँगा और यशराज को किया मैंने दोबारा से मार्केटिंग में।
क्लोज करने के बाद अब हम चलेंगे पहले पेज में और इंडेक्स दिया जाएगा पहले पेज के स्टार्टिंग में, पेज ब्रेक के स्टार्टिंग में। तो टेबल अथॉरिटी में जाएंगे, यहाँ से फिर से वही फॉर्मेट रहेगा, आप जो भी चाहो ले सकते हो। मैंने किया ओके, तो इस तरह का फॉर्मेट बन के आ जाएगा कि कौन-कौन से बंदे किस किस डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, कौन-कौन से पेज पर वो लिखा हुआ है नाम। तो ये था आपका रेफरेंस टैब। आई होप आपको ये सारे ऑप्शन क्लियर होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर आप हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि फ्यूचर में हमारी सारी वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे और साथ ही साथ हमारे बेल आइकन को दबाएं। Thank you so much for watching.